दोस्तों 27 मार्च 2022 को आपका Himachal Pradesh police constable recruitment के लिए रिटन टेस्ट होने वाला है। तो ऐसे में आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक इस लिखित परीक्षा में बैठना है, अच्छे से सारी की सारी गाइडलाइंस जो हैं उनको फॉलो करना है, ठीक है। और कुछ एक मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस हैं जो मैंने पिछले पाँच सालों से इकट्ठे किए हैं, उनको आप सभी तक लाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, ठीक है, क्योंकि परीक्षा बहुत ही नज़दीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख के जाएंगे उनको काफ़ी फ़ायदा होगा एग्ज़ाम में। तो जब भी एग्ज़ाम होता है, ठीक है, दो दिन अगर बचे हैं एग्ज़ाम के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है? सबसे पहले दोस्तों एडमिट कार्ड जो है वो आपको डाउनलोड करना होता है। एडमिट कार्ड के बिना आप एग्ज़ाम हॉल में बैठ ही नहीं सकते। तो कोशिश करो एडमिट कार्ड जो है उसे निकालने की, प्रिंट आउट करने की। बाकी क्या क्या आपको साथ में लेके जाना है ये तो हम पढ़ेंगे ही। उससे पहले मैं आपको बेसिक सी बातें बताता हूँ, जो जो स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम्स आती हैं एग्ज़ाम के टाइम में, तो उनके बारे में चर्चा करता हूँ। एडमिट कार्ड जो है सबसे पहले उसमें प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट्स को। एडमिट कार्ड किसी स्टूडेंट का निकलता नहीं है, अगर किसी का निकल गया है तो प्रिंट आउट करने में मुश्किल होती है, ठीक है। तो सबसे पहले तो प्रिंट आउट निकालने की कोशिश करो। अगर आपका एडमिट कार्ड निकल ही नहीं रहा है तो जो भी हेल्पलाइन नंबर है पुलिस की, ठीक है, पुलिस डिपार्टमेंट की, वहाँ पे कांटेक्ट करने की कोशिश करो, या आपके ज़िला में जो भी है एसपी ऑफिस वगैरह, वहाँ पे जाओ। सबसे पहले तो एडमिट कार्ड निकालो, आपकी पहली जिम्मेदारी ये है। उसके बाद आपको क्या करना है, इन सारी इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना है। एडमिट कार्ड में भी दी होंगी ये सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस कि आपको क्या क्या लेके जाना है, आगे हम इनको पढ़ेंगे। उसके बाद क्या करना है, आपको अपना एग्ज़ाम सेंटर देखना है कितनी दूर है। अगर 50 किलोमीटर के आसपास है, अगर 30 किलोमीटर भी है, तो भी मैं आपको ये गाइड करूंगा कि आप दोस्तों सुबह ना जाएं। अगर आपके पास अच्छे संसाधन हैं, नेशनल हाईवे है, तब तो आप सुबह जा सकते हैं। अगर आप काफ़ी ऐसे दुर्गम इलाके से हैं, वहाँ बसेज नहीं हैं, गाड़ियाँ नहीं हैं, तो कोशिश करो पिछले दिन जाने की। पिछले दिन जाओगे तो कहीं स्टे करने की कोशिश करना। स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम ये आती है कि वहाँ पे पैसा जो है वो ज़्यादा लगता है। बस दोस्तों एक बार आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है आपने जी जान लगाई है, तैयारी की है, तो 500 या 1000 के आसपास इन्वेस्टमेंट आप कर ही सकते हैं। रूम कहीं अवेलेबल होता है वहाँ, तो उसको आप ज़रूर अवेल करिए, ठीक है। क्योंकि सबसे बड़ी इस टाइम आपके लिए चुनौती है कि आपको एग्ज़ाम हॉल में टाइम पर पहुंचना है, क्योंकि बहुत तैयारी आपने करी है, फिजिकल जो है वो क्लियर किया है, एक या दो महीने अच्छे से डट कर तैयारी करी है। हालांकि एक दो सालों से आप तैयारी कर रहे होंगे, इससे ज़्यादा भी समय हो सकता है स्टूडेंट्स के लिए। तो अब आपके लिए अग्नि परीक्षा जो है 27 मार्च को होने वाली है। तो एडमिट कार्ड निकाल लिया, वहाँ पे पहुँच गए एग्ज़ाम हॉल जो है उसके आसपास, ठीक है। और आपको ये ध्यान में रखनी है बात कि रात को अच्छी नींद लेनी है।
काफ़ी सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जब तक एग्ज़ाम हॉल में नहीं जाते तब तक किताबें जो हैं उनको सामने रखते हैं और पता नहीं क्या क्या रटते रहते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। जितना दिमाग आप ख़राब करोगे एग्ज़ाम हॉल में उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। और भूखे पेट नहीं जाना है, चाहे कुछ भी खा लो, पाँच दस रुपये का, बीस रुपये का कुछ भी खा लो, अगर खाना आपके लिए अवेलेबल नहीं है कुछ खा के ज़रूर जाओ। जितना पेट भरा होगा दिमाग भी उसी हिसाब से चलेगा। दोस्तों ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस के थ्रू बोल रहा हूँ, मैं इन चीज़ों को फेस कर चुका हूँ, तो इन चीज़ों को आप ध्यान से देखिए। कोई बिस्किट का पैकेट ले लो एग्ज़ाम शुरू होने से पहले, या फिर कुछ ऐसा वैसा खा लो, जो भी है फ्रूट वगैरह खा सकते हैं आप, नेचुरल चीज़ें खाएंगे तो बेटर रहेगा। और अच्छे से अपना रूम ढूंढना है, ऐसा नहीं कि रो फर्स्ट में आपका रोल नंबर है आप रो थर्ड में ही बैठ गए, इससे और भी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है बाद में। ओ एम आर शीट जो है उसको अच्छे से भरो, जहाँ पता नहीं लगता है, जो एग्ज़ाम हॉल में जो टीचर्स हैं, इंस्ट्रक्टर्स हैं, उनको पूछो अच्छे से। कुछ गलत नहीं करना है, अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं करना है। तो दिमाग शांत रखिए। फिर आपको क्वेश्चन पेपर दे दिया जाता है तो उसको अच्छे से एनालाइज करो, ठीक है। उसका लेवल देखो पहले, अगर आपको टफ लग रहा है लेवल तो डरिए मत, डरना नहीं है, क्योंकि अगर आप डर रहे हो तो आप वैसे ही अपनी कंसंट्रेशन खो रहे हो। अगर टफ आया एग्ज़ाम तो सिर्फ आपके लिए टफ नहीं होगा, सारे स्टूडेंट्स के लिए टफ होने वाला है ये। तो उसमें आप अगर कम भी स्कोर करते हो और अच्छे से उसको मैनेज करते हो टफ पेपर को, तो आपकी सिलेक्शन हो सकती है। आगे मैं कट ऑफ के बारे में भी आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। तो आपने क्वेश्चन पेपर जो अच्छे से एनालाइज कर लिया और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये पॉजिटिविटी है। हर, हर एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, अस्सी प्रश्न करके आने हैं। एक घंटे में आपको अस्सी क्वेश्चंस करने होते हैं। इसमें मैथमेटिक्स भी होता है, रीजनिंग भी होती है, तो इतना आसान नहीं है। एक घंटे में इतने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना मुश्किल होता है। तो किसी एक क्वेश्चन में फंसना मत। अगर एक क्वेश्चन नहीं निकला, हल नहीं निकला, तो कोशिश करना उसको स्किप करने की, बाद में उसको सोल्व करना जब टाइम बचा हो। अस्सी के अस्सी क्वेश्चंस करके आना, जहां पे कुछ भी पता नहीं चलेगा तुक्का जरूर मारिएगा, ठीक है। और टाइम से अपना पेपर जो है एक घंटे के अंदर अंदर उसको सोल्व करिएगा अच्छे से। और कट ऑफ की अगर मैं बात करूं, अगर टफ एग्जाम आ जाएगा तो पचास और पचपन के आसपास कट ऑफ रहेगी अगर टफ होगा। नॉर्मली फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम जो हाल ही में हुआ है उसके हिसाब से मैंने देखा तो सेवेंटी के आसपास कट ऑफ रही है, ठीक है। और मुझे लगता है कि पुलिस में भी पजल वगैरह जो है अगर टफ आई तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है रीजनिंग में, अदरवाइज सिंपल पेपर आएगा, कोई टफ पेपर नहीं होगा। तो अगर आप पचपन साठ के आसपास स्कोर कर रहे हो तो बिल्कुल भी आपको डरना नहीं है, पॉजिटिविटी बनाए रखनी है, ठीक है। और कट ऑफ के बारे में बाद में हम देखेंगे जब क्वेश्चन पेपर जो आएगा उसको एनालाइज करने के बाद। तो प्रेशर में आपने आ, कुछ ऐसा वैसा नहीं करना है कि कट ऑफ तो हाई जाएगी, बस आप अपना फोकस करो बेस्ट देने का, हंड्रेड परसेंट दो अपना, जो भी आपने स्टडी करी है उसको अच्छे से यूटिलाइज करो।
बाकी दोस्तों कुछ एक चीज़ें जो होती हैं, सपोज़ करो कि आप किसी से पूछ रहे हैं हमें ये बताइए वो बताइए, उसमें टाइम वेस्ट कर रहे हैं, और जो एग्ज़ामिनर है, जो वहाँ पे इंस्ट्रक्टर होता है एग्ज़ाम हॉल में, वो आपको देखे और आपका टाइम वेस्ट उसमें हो जाए, वो आपको वहाँ से यहाँ वहाँ उठाने की कोशिश करे, तो इन चीज़ों में नहीं फंसना है। अगर कोई आपको पुकारेगा कि हमें बताओ हमें बताओ, तो उसको इग्नोर करना है, सिंपली अपना पेपर करना है, क्योंकि एक घंटा है, इसमें 80 क्वेश्चन सोल्व करने हैं आपको, तो यहाँ वहाँ फालतू देखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। जितना आपको आता है उसको अच्छे से सोल्व करना, और किसी ऐसी एक्टिविटी में शामिल नहीं होना है जैसे मोबाइल ले गए साथ में, या फिर कुछ ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ले ले गए, क्योंकि पिछले बार भी हमने देखा था एक दो बच्चे या फिर कुछ बच्चों की वजह से पूरा का पूरा पेपर कैंसिल हो गया था। तो हालांकि इस बार जो है ज़्यादा सिक्योरिटी होगी, क्योंकि पिछली बार प्रॉब्लम आ चुकी है। तो आप अच्छे से मतलब एथिकली, नैतिकता से पेपर देने की कोशिश करना। अगर आप फंसते हैं तो हो सकता है कि आने वाला जो समय है आपके लिए फिर मुश्किल हो। अब सोल्व कैसे करना है पेपर को ये देखते हैं। तो 80 क्वेश्चंस जो आएंगे उसमें सबसे पहले तो 16 क्वेश्चंस इंग्लिश और 16 प्रश्न जो है हिंदी के होंगे। तो इनमें ज़रा भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। इंग्लिश या तो आपको आती है या नहीं आती है, तो टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। हिंदी ज़्यादातर जो परीक्षार्थी होते हैं उनको आती आती है, क्योंकि हिंदी माध्यम से शुरू से हम पढ़े हैं, तो यहाँ भी ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है। ये 32 प्रश्न आपको 10 मिनट में करने हैं किसी भी हालत में, ज़्यादा से ज़्यादा 15 मिनट ले लेना, इससे ज़्यादा टाइम नहीं देना आपको इन 32 प्रश्नों को। जी के 16 क्वेश्चन आएंगे तो 5 मिनट से ज़्यादा इसमें आपको टाइम नहीं देना है, ठीक है। तो सपोज करो कि 15 मिनट आपने हिंदी और इंग्लिश में ले लिए, 5 मिनट्स आपने जीके में ले लिए, 20 मिनट, बाकी बच गए 40 मिनट्स। तो मैथमेटिक्स जो है 8 क्वेश्चंस आएंगे, 10 मिनट से ज़्यादा यहाँ पे टाइम मत देना, ठीक है। तो 10 मिनट या 15 भी रख लो, अगर आपका मैथमेटिक्स अच्छा है तो आप सारे के सारे सोल्व करने की कोशिश करो। जिनको मैथमेटिक्स आता ही नहीं है वो तो एक मिनट में भी सोल्व कर सकते हैं, ठीक है, तुक्के ही तो मारने हैं। तो यहाँ पे आपको चीज़ देखनी है, आठ क्वेश्चंस जो आएंगे अगर आपको अच्छे से आते हैं तो 10 मिनट देने की कोशिश करना, ज़्यादा से आप 15, अगर कोई टफ क्वेश्चन होगा और आपको लगता है कि मैं सोल्व कर लूँगा तो 15 मिनट दे देना। और फिर उसके बाद जो है अगर 25 मिनट रहे तो 20 मिनट तो रीजनिंग में आपको देने ही पड़ेंगे कम से कम, और बाकी 5 मिनट्स जो हैं साइंस के लिए और जो कुछ चीज़ें बच गई उनको। तो इस तरह से आपको मैनेज करना है अपना टाइम। और बाकी ये मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ जिनको अपना टाइम मैनेज करना नहीं आता, उन स्टूडेंट्स के लिए नहीं बता रहा हूँ जिन्होंने ऑलरेडी अपना प्लान बनाया हुआ है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होते हैं स्ट्रेटजी के ऊपर काम करते हैं, घर से ही उन्होंने स्ट्रेटजी बना के रखी हुई कि हम ये सोल्व करेंगे उसके बाद ये सोल्व करेंगे। हालांकि आपकी स्ट्रेटजी जो है फ्लेक्सिबल होनी चाहिए, एग्ज़ाम लेवल को देख के आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि हमें सबसे पहले ये सोल्व करना है, और हो सके तो एग्ज़ाम शुरू होने से पहले जैसे ही क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, स्ट्रेटजी बना लेना फटाफट से। जैसे ही एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा तो तब मत लग जाना स्ट्रेटजी बनाने की हम ये करेंगे वो करेंगे, तब सीधा सोल्व करना। तो ये चीज़ें हैं आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। बाकी जितनी पॉजिटिविटी आपके अंदर होगी उतना ही फ़ायदा आपको होगा। अब देख लेते हैं आपको क्या क्या साथ में लेके जाना है और क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस विभाग की तरफ से। तो सबसे पहले तो टाइम पर पहुंचना है, मैंने ये आपको ऑलरेडी बता दिया है। अगर दूर से हो तो पिछले ही दिन चले जाना। उसके बाद एडमिट कार्ड जो है दोस्तों, उसके बिना आपको बैठने ही नहीं दिया जाएगा। एडमिट कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। और आपको अपने साथ जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है वो लेके जानी है। फ़ोटोज़ ज़रूर अपने बैग में रखो, कहीं भी ज़रूरत पड़ सकती है। और आईडी प्रूफ, आधार कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड हो, वोटर आईडी कार्ड, कुछ भी हो, तो इनको अपने एडमिट कार्ड के साथ लेके जाना है। अगर ये चीज़ें नहीं होंगी आपके पास तो आपको बैठने नहीं दिया जाएगा। और सैनिटाइज़र बोतल जो है दोस्तों, और आ, मास्क, मास्क के बिना मत जाना। ऐसा होता है आज के टाइम में हम बिज़ी हो जाते हैं जब हमने कहीं जाना होता है और मास्क भूल जाते हैं, हालांकि मार्केट्स में अवेलेबल होते हैं, लेकिन फिर भी आपको घर से बैग में एक एक्स्ट्रा मास्क वगैरह डाल लो। और सैनिटाइज़र बोतल जो है उसको भी देख लो अगर आप ले जाना चाहते हैं, बाकी आपका अपना वहाँ पे रिस्क है। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कोई भी साथ में नहीं लेके जानी है, अगर गलती से जेब में है तो कहीं रख देना, ठीक है, क्योंकि ऐसा ना हो कि बाद में चेक की जाए और आपके जेब वगैरह में या पर्स में कुछ मिले ऐसा वैसा और आपको फिर बाहर निकाल दिया जाए, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और बाकी दोस्तों आपको कार्डबोर्ड लेके जाना है, क्योंकि कई बार हमने देखा है अगर सर्कल्स आप लगा रहे हैं, ठीक है, O M O M R sheet है, अगर सर्कल्स लगा रहे हैं, अगर कार्डबोर्ड आपने साथ में लिया है तो ये सर्कल्स फास्ट लगते हैं। अगर किसी चटाई के ऊपर, नीचे ज़मीन के ऊपर रख दिया, डेस्क के ऊपर रख दिया, या अपनी गोदी में रख के सर्कल्स कर रहे हो तो बड़ा टाइम लगता है इसमें। आपको टाइम कम मिला है, एक घंटे में अस्सी क्वेश्चंस करने साठ मिनट में, तो कार्डबोर्ड वगैरह लेके जाना और ब्लू या ब्लैक बॉल पॉइंट पेन लेके जाना, जेल पॉइंट जेल पेन जो है वो नहीं लेके जाना है। और बाकी दोस्तों पेंसिल्स वगैरह जो हैं अगर आप साथ में लेके जाते हो तो मेक श्योर करना कि वो एम आर सीट जो है उसके ऊपर मत चलाना, ठीक है। कई बार होता है कि आप कुछ मतलब कोशिश करते हैं अपना स्ट्रक्चर बनाने की, कैसे कैसे सोल्व करना है पेपर, तो जो पेंसिल वगैरह होती है बचपन जो हम यूज़ करते थे वो ओ एम आर शीट के ऊपर यूज़ नहीं करनी है। और जो भी कर्मचारी होंगे वहाँ पे होंगे जो आपको निर्देश देंगे, उनके निर्देशों का अनुपालन करना है, उनके अगेंस्ट नहीं जाना है, ठीक है।
और ऐसी वैसी चीज़ कोई लिख के मत जाना कि हाँ हमें फॉर्मूलाज याद नहीं हो रहे हैं मैथमेटिक्स के, या पीरियोडिक टेबल याद नहीं हो रहा है साइंस का, तो कुछ लेके गए, चिट ले गए साथ में नकल करने के लिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं लेके जाना है। आपकी पूरी ज़िंदगी जो है इससे बर्बाद हो सकती है। तो मुझे लगता है कि मैंने सारी चीज़ें जो है डिस्कस कर ही दी हैं। अगर कोई भी ऐसी चीज़ होगी जो डिस्कस नहीं की होगी तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, और ये मेक श्योर करना जैसे आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएगा सत्ताईस को, तो आप दोस्तों मैसेज करके अपना स्कोर ज़रूर बताना कि हमारा ये स्कोर है। हम कोशिश करेंगे आगे फिर कट ऑफ सर्वे करने का कि कितना कट ऑफ जा सकती है इस पेपर के अकॉर्डिंग। तो nine eight one six four zero one seven six seven अपना स्कोर ज़रूर बताना सत्ताईस मार्च के बाद कि हमने इतना स्कोर किया है एंड सो ऑन। बाकी बेस्ट ऑफ लक गाइज, अच्छे से मेहनत की है आपने तो अच्छा ही आपका रिजल्ट भी होगा, मैं जानता हूँ, क्योंकि मेहनत के बिना आज के समय में कुछ भी हासिल करना मुश्किल है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।